नमस्कार साथियों, हमारे YouTube channel Jharkhand defence job में आपका एक बार फिर से स्वागत है। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल घंटी को भी दबा दे। तो चलिए दोस्तों, जो मैं आप लोग के लिए लाया हूँ सामान्य विज्ञान, जो हर एक गवर्नमेंट एग्जाम में पूछी जाती है, चाहे वो रेलवे हो, चाहे जेएसएससी हो, चाहे एसएससी हो, तो या स्टेट जॉब की कोई भी बहाली हो। तो जो मैं आपको बता दूं, सामान्य विज्ञान से प्रश्न जो है दोस्तों अलग से पूछे जाते हैं। तो हर एक एग्जाम में 20 से 25 प्रश्न रहते हैं सामान्य विज्ञान से। मैं उन्हीं टॉपिक को लाया हूं जो एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है। मैं उन्हीं क्वेश्चन को लाया हूं दोस्तों जो एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है। तो आप हमारे क्लास के साथ जुड़ जाए, जो आपकी तैयारी सुपर हो सकेगी दोस्तों। और हमारे सभी वीडियो को आप लोग जरूर से जरूर देखें, खासकर झारखंड की तैयारी के लिए JSSC CGL जो हमारी टीम के द्वारा डेली छः क्लास चलती है दिन भर में। तो आप लोग ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन करके देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए समय ना गवाते हुए हम महत्वपूर्ण सवाल को देखते हैं जो एग्जाम में आएंगे। आपसे गुजारिश रहेगा वीडियो को बिल्कुल भी इग्नोर इग्नोर ना करें। एक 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 क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो जो जो भी कैंडिडेट है जो एक नंबर दो नंबर से मेरिट में चुकते हैं उसको पता है कि क्या एक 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 मार्क्स और दो मार्क्स क्या होता है। तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। पहला प्रश्न, साइनोकोबालामिन क्या है? तो मैं आपको बता दूं साइनोकोबालामिन क्या है, ये विटामिन बी बारह है। तो आपको बता दूं ये वही प्रश्न है दोस्तों, अभी तक किसी ने आपको ये प्रोवाइड नहीं किया होगा ये प्रश्न। चलिए अगला प्रश्न, टेट्राइथाइल लेड टीईएल, इसका जो फुल फॉर्म होगा टीईएल, पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? तो प्रश्न में ये पूछा जा रहा है कि टीईएल पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है। तो मैं आपको बता दूं एंटा नॉकिंग रेटिंग को बढ़ाने के लिए। इसका मतलब ये हो गया दोस्तों कि इसका जो है अब स्फोटन की दर को बढ़ाने के लिए किया जाता है टीईएल का प्रयोग। अगला प्रश्न, हीरे की चमक होती है, तो मैं आपको बता दूं इसका जो हीरे की चमक होती है इसका महत्वपूर्ण कारण क्या है? ये रेलवे में भी पूछी गई है, बहुत बार पूछी गई प्रश्न है। इसका जो आंसर हो जाएगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला प्रश्न, आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है, जो आपेक्षिक जो आर्द्रता किससे मापी जाती है? हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। हाइग्रोमीटर इंग्लिश में इस टाइप से होगा दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न, रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। तो प्रश्न में पूछा जाए जो जा रहा है कि रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होगा, तो देखिए इसमें जो होगा वास्तविक होगा, रियल, इसको रियल कहता है, उल्टा और वस्तु से छोटा। ये जो होगा वास्तविक होगा दोस्तों, उल्टा तथा वस्तु से छोटा होगा रे, रेटिना पर बनने वाले प्रतिबिंब। अगला प्रश्न, पोलियो का टीका का सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? तो प्रश्न में यह पूछा जा रहा है कि प्रश्न पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? जॉन सॉल्क। शायद इसको आप लोग को पता होगा दोस्तों, इसका आंसर जॉन सॉल्क। मैं उन्हीं प्रश्न को लाया हूं जो एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है। अगला प्रश्न, गोबर गैस का मुख्य संगठक क्या है? तो गोबर गैस का जो मुख्य संगठक है मीथेन। मीथेन का आपको सूत्र बता दूं C H four, C H four इसका सूत्र होगा सी एच फोर। तो शायद पूछ सके कि मीथेन का सूत्र क्या है, तो आपको बता देना सी एच फोर होगा इसका। अगला प्रश्न, न्यूटन किग्रा स्लैश किग्रा किस भौतिक राशि राशि का मात्रक है? तो मैं आपको बता दूं इसका जो ये जो है त्वरण का मात्रक है, त्वरण। अगला प्रश्न, गाइटर नामक रोग शरीर में किसकी कमी के कारण होता है? तो आयोडीन। गाइटर नामक रोग शरीर में किसकी कमी के कारण होता है? आयोडीन। अगला प्रश्न, वायरोलॉजी किसका अध्ययन किया जाता है? तो मैं आपको बता दूं वायरोलॉजी है वो विषाणुओं का अध्ययन किया जाता है। अब विषाणुओं को इंग्लिश में वायरस कहते हैं, वायरस। अगला प्रश्न, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो मैं आपको बता दूं विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है दोस्तों एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल आप कॉपी में भी लिख सकते हैं दोस्तों। समान व्यक्ति के अनुशीलक, अगला प्रश्न, समान व्यक्ति के अनुशीलक ताप कितना होता है? तो मैं आपको बता दूं जो समान व्यक्ति का जो अनुशीलक तापमान होता है 80 मिमी के पारे के होता है। अगला प्रश्न, श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा बन, बने वर्णक्रम में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? तो मैं आप इसका जो आंसर दोस्तों है ये मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। इसका जो आंसर होगा बैंगनी रंग। अगला प्रश्न, केलोमोल क्या है? केलोमोल आपको बता दूं मर्क्यूरिक, मर्क्यूरस क्लोराइड या मर्क्यूरक क्लोराइड इसे कह सकते हैं। अगला प्रश्न, सिंदूर का जो रासायनिक नाम क्या है? तो सिंदूर का रासायनिक नाम आपको बता दूं क्या है, तो चलिए सिंदूर का जो रासायनिक नाम हो जाएगा एस एच जी एस। इसे जो दोस्तों मैं बता दूं मर्क्यूरिक सल्फाइड कहते हैं, मर्क्यूरिक सल्फाइड। अगला प्रश्न, झूठा सोना, फॉल्स सोना किसे कहते हैं? फॉल्स गोल्ड प्रकृति में पाया जाने वाला आयरन सल्फाइड एवं आयरन पायराइट को झूठा सोना कहा जाता है। प्रकृति में पाए जाने वाला, आपको बस इतना याद रखना है कि आयरन सल्फाइड और आयरन पायराइट को झूठा सोना कहा जाता है। दोस्तों मेरा बताया गया सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप जरूर से जरूर वीडियो के साथ बने रहें और उस वीडियो को आप अंत तक देखें। तो चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, पेनक्रियाटिक जूस प्रश्न में पूछा जा रहा है जो पेनक्रियाटिक जूस में पाए जाने वाले एंजाइम का क्या नाम है? तो इसका जो एंजाइम का नाम है ट्रिप्सिन एंजाइम। अगला प्रश्न, आंतों में प्रोटीन को अमीनो अम्ल में अपघटित करने में उत्प्रेरक जो होता है क्या है? जो उत्प्रेरक जो होता है पेप्सिन एंजाइम होता है, पेप्सिन एंजाइम। अगला प्रश्न, एस्ट्रोडी क्या है? एस्ट्रोडी तो जो ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाले जापानी एक्स रे का उपग्रह है। तो एस्ट्रोडी क्या है दोस्तों? ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाला जापानी एक्सरे उपग्रह है। ये जो है उपग्रह है ये। अगला प्रश्न, ध्रुव तारा, इसे पोल स्टार भी कहते हैं। ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है, जबकि अन्य तारे इस, इसका कारण, अन्य तारे नहीं, इसका कारण क्या है? तो पुरुष में ही पूछा जाता है ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है जबकि अन्य तारे नहीं। तो इसका आपको कारण बता दूं, तो चलिए कारण मैं आपको बता देता हूँ। ध्रुव तारा, ध्रुव जो तारा है पृथ्वी का घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थित होना। जो ध्रुव, ध्रुव तारा है दोस्तों वो पृथ्वी के घूर्णन की दिशा में स्थित होना, इसका आंसर यही होगा। अगला प्रश्न, मनुष्य हृदय में सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार स्पंदन करता है? तो बहत्तर बार। इसका तो आंसर आप लोग जानते होंगे दोस्तों। अगला प्रश्न, इस स्फिग्नोमीटर नामक यंत्र क्या मापते हैं? तो ये रक्तदाब मापते हैं, रक्तदाब, ब्लड प्रेशर। तो चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, सन 1900 ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की थी? ये जो की थी दोस्तों ब्लड ग्रुप, ऐसे रक्त समूह भी कहते हैं, इसकी खोज की थी। अगला प्रश्न, समुद्र का जल, समुद्र का जल नीला क्यों नहीं दिखाई देता है? तो इसमें प्रश्न में पूछा जाता है कि समुद्र का जल है वो नीला क्यों दिखाई देता है? जल के कणों के द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। तो आपको उतना नहीं देखना है, बस आपको प्रकीर्णन देखना है दोस्तों। पर एग्जाम में प्रकीर्णन जहाँ रहेगा वहाँ आपको टिक मार देना है, इसका मुख्य कारण यही है।
तो चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? प्रोटीन जो है किस गैस का प्रमुख यौगिक है? नाइट्रोजन। तो आप अगला प्रश्न देख सकते हैं दोस्तों, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला विज्ञान के क्षेत्र की थी, वो कौन थी? तो प्रश्न में पूछा जा रहा है जो नोबेल पुरस्कार मिला था विश्व की प्रथम महिला, उसको किस क्षेत्र में मिला था? उसका जो नाम था मैडम क्यूरी, 1930 ईस्वी को मिला था। किस क्षेत्र में मिला था? भौतिक विज्ञान। ये जो थे वो रेडियम की खोज की थी दोस्तों, रेडियम। अगला प्रश्न, पानी में सुई डूब जाती है जबकि भारी भारी समुद्री जहाज में तैरते रहते हैं, इसका कारण आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं, जहाज के डूबे हुए भाग को हटाए गए पानी का भार सारे जहाज के बराबर होती है, इसलिए वह पवलन करता है, प्लवन करता है। और सुई के द्वारा हटाए गए पानी का भार सुई के भार से कम होता है, जिससे सुई पानी में डूब जाती है। तो कारण बहुत लंबा है दोस्तों, तो इस तरह के एग्जाम में बहुत कम ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो प्रश्न, अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, भारत का स्वदेश निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह इनसेट टू ए। चलिए अगला प्रश्न, सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो ये है विटामिन डी के, सूर्य की प्रकाश से, ये जो है विटामिन डी होगा आंसर। तो चलिए अगला प्रश्न, हेली पूछल तारा प्रति कितने वर्ष दिखाई देता है? तो हेली पूछल जो तारा है वह छिहत्तर वर्षों में दिखाई देता है दोस्तों, आप जान सकते हैं। अगला प्रश्न, किन तरंगों की सहायता से चमगादड़े रात में भी सुरक्षित पड़ती है? तो आपको बता दूं पराश्रव्य, जिसे अल्ट्रासोनिक कहते हैं, पराश्रव्य तरंगों की सहायता से। अगला प्रश्न, एच I we विषाणु में कौन सा रोग होता है? तो एच I we से जो होता है रोग एड्स रोग होता है, जो एक दिसंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न, रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? विटामिन के। हमको लगता है दोस्तों ये एक बार एक हजार बार प्रश्न रिपीट किए गए हैं सभी एग्जाम में। अगला प्रश्न, एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक है? ये जो मात्रक है आवेश का मात्रा। लफिंग गैस है, लफिंग गैस को नाइट्रस ऑक्साइड भी कहते हैं। तो चलिए अगला प्रश्न, बाह्य चुंबकीय प्रभाव से वैज्ञानिक यंत्रों की रक्षा की जाती है। तो मैं आपको बता दूं लो कवर में रखकर। अगला प्रश्न, परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार की न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? तो हम आपको मैं बता दूं इसका जो होगा ना न्यूक्लियर संलयन, इसका आंसर हो जाएगा न्यूक्लियर संलयन।
गामा किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है? तो मैं आपको बता दूं, गामा किरणों पर किसी प्रकार का भी आवेश नहीं होता है। अगला प्रश्न, रेडियो कार्बन विधि द्वारा निर्धारण विधि का उपयोग होता है। तो मैं आपको बता दूं, इस प्रश्न का आंसर मैं पहले बता चुका हूं, जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए रेडियो कार्बन विधि का उपयोग किया जाता है। तो चलिए अगला प्रश्न, शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? वृक्क। इसे इंग्लिश में किडनी कहते हैं, किडनी। अगला प्रश्न, हाइड्रोफाइट किन्हें कहते हैं? तो मैं आपको बता दूं, जलीय पौधों, जो जल में जो पौधे उगते हैं उसे हाइड्रोफाइट हाइड्रोफाइट कहते हैं। अगला प्रश्न, दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु कितने प्रतिबिंब बनते हैं? तो दो समांतर, प्रश्न में पूछा जा रहा है कि दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु कितने प्रतिबिंब बनते हैं? अनंत। इसका आंसर जो हो जाएगा अनंत। अगला प्रश्न दोस्तों, दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो मैं आपको बता दूं, इसका जो आंसर होगा दूसरा प्रतिबिंब। अगला प्रश्न, ते, तेल का जल तेल पर फैल जाने का कारण है। तो प्रश्न में पूछा यह जा रहा है कि तेल का जल के तल पर फैल जाने का कारण क्या है? तो मैं बता दूं, तेल का जो पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा से कम होता है, इसलिए वो फैल जाता है। तो पेंस, अगला प्रश्न, पेंसिल का लेड होता है, पेंसिल जो बनता है वो ग्रेफाइट से बनता है। तो आप अगला प्रश्न देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन पर कि जो प्रश्न है मैं आपको बता दूं। अगला प्रश्न, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन क्यों होता है? तो मैं आपको बता दूं, इसका जो आंसर होगा बर्फ पर सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। ये घर्षण के कारण होता है दोस्तों, घर्षण। अगला प्रश्न, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अठारह सौ एक ईस्वी को किन वैज्ञानिक द्वारा किया गया? ले, लेमार्क। इसका जो आंसर होगा लेमार्क टेरेविडेनस, तो ये इंग्लिश नाम है दोस्तों। अगला प्रश्न, जीव विज्ञान का जनक अरस्तु। अगला प्रश्न, जीव विज्ञान की शाखा एपीकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? मधुमक्खी पालन का। अगला प्रश्न, वनस्पति विज्ञान का जनक किन्हें माना जाता है? थियोफ्रेस्टस को।
अगला प्रश्न, जी, जीवन के उद्भव का आधुनिक जीव रसायन सिद्धांत किसने दिया? प्रश्न को आप ध्यान से देखिएगा। जीवन का उद्भव का आधुनिक जीव रसायन सिद्धांत ये जो दिया था ए आई आपरिन ने, ए आई आपरिन ने। अगला प्रश्न, चिकित्सा शास्त्र के जन्मदाता हिप्पोक्रेट्स। अगला प्रश्न दोस्तों, कौन सा जीव चावल की फसल के लिए जैव उत्पादक का कार्य करता है? नील हरित शैवाल। अगला प्रश्न, चेचक का टीके का आविष्कार किसने किया? Edward Jenner. अगला प्रश्न, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने किया? Charles Darwin. ये जो प्रश्न है आप दोनों कर लीजिए दोस्तों, नहीं किए हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है दोनों। अगला प्रश्न, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया? लेनी। अगला प्रश्न, टाइफाइड के जीवाणु की खोज किसने की? रोबर्थ ने की थी। टाइफाइड के जीवाणु की खोज की थी। आपको जीवाणु नहीं बताना है दोस्तों, इसमें जो प्रश्न पूछा जा रहा है टाइफाइड के जीवाणु, तो जीवाणु तो ली के ने किया था, तो वो आपको नहीं बताना है। तो चलिए अगला प्रश्न, बेरी बेरी रोग की चिकित्सा की खोज किसने की? Isaac man. अगला प्रश्न, रॉबर्ट हुक ने अपनी किस पुस्तक में कोशिका का नाम दिया? माइक्रोग्राफिया। बहुत ही वीवीआई है दोस्तों ये प्रश्न, इसे जरूर कर ले। विषाणु की खोज किसने की थी? विषाणु की जो खोज की थी इवानोवस्की ने अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में की थी। अगला प्रश्न, वर्णिकी का जन्मदाता, वर्गिकी, मैं आपको बता दूं प्रश्न आप देख सकते हैं, वर्गिकी का जन्मदाता टेक्सोनोमी, इसे फादर ऑफ टेक्सोनोमी कहा जाता है, इसे जो कहा जाता है लीनियस को। अगला प्रश्न, विटलर के अनुसार समस्त जीवों को कितने जगत में वर्गीकृत किया गया है? पांच। इसका जो आंसर होगा पांच। अगला प्रश्न, सभी प्रोकैरियोटिक जीव अर्थात जीवाणु साइनोबैक्टीरिया अर्थात आर्की बैक्टीरिया को किस जगत में शामिल किया गया है? मोनेरा। इसका जो आंसर होगा मोनेरा। यदि आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं दोस्तों, आपको फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। आप सिर्फ कमेंट कीजिए दोस्तों, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगी तो जरूर से जरूर वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों मेरे। मैं ऐसे ही वीडियो आपको, मैं पूरा बुक, मैं पूरा बुक दोस्तों आप लोग को साठ दिन में करवा दूंगा। कुल दो महीना, दो महीना में मैं पूरा बुक कवर करवा दूंगा विज्ञान का, समान विज्ञान जो एग्जाम में पूछे जाते हैं समान विज्ञान। तो आप जरूर से जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि मैं वीडियो डालूँ तो आप तक पहुंच सके। यदि आप में ईमानदारी है तो आप अच्छे से पढ़ें दोस्तों। आप, और मैं आपको एक बात बता दूं, आप कुछ क्वेश्चन को आप कॉपी में भी लिख ले, शायद एग्जाम में वो प्रश्न आप भूल जाते हैं दोस्तों, शायद आपको याद आ जाए। तो धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।